Hello friends, I am Shikha Gupta और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Coriolis Force की। अक्सर जब भी हम एटमॉस्फेरिक विंड्स के बारे में बात करते हैं, यानी वायुमंडलीय पवनों की बात करते हैं, या धरती पर जो विभिन्न प्रकार की दाब पेटियां हैं या प्रेशर बेल्ट्स हैं उनकी बात करते हैं, तो हम अक्सर ये वर्ड सुनते हैं Coriolis Force. ये होता क्या है, ये कैसे जनरेट होता है, और हम अक्सर जो ये सुनते हैं कि भूमध्य रेखा पर कम होता है, पोल्स यानी ध्रुवों पर ज़्यादा होता है, ऐसा क्यों होता है, इन सब की बात आज हम करेंगे। ये बात करने से पहले सबसे पहले मैं आपको थोड़ी सी बचपन की याद दिला दूं। बचपन में आपने ये झूला ज़रूर झूला होगा या देखा होगा। इसमें कुछ लोग खड़े हो जाते हैं, खड़े होने के बाद अपने पैरों से इस डिस्क को घुमाते रहते हैं और गोल गोल इस पर घूमते रहते हैं। सपोज़ ये दो लोग हैं और ये मैरी गो राउंड झूला है और इस पर दो लोग झूल रहे हैं, ये है ए और ये है बी। ए ने बी को एक बॉल पास की। अब क्योंकि ये डिस्क जो है वो घूम रही है, अब इसकी वजह से क्या होगा, ए ने तो बॉल बी को पास की थी यानी कि स्ट्रेट लाइन सीधी रेखा में पास की थी, लेकिन इसकी घूमने की वजह से जो है बी की पोजीशन हो जाएगी चेंज, यानी बी दूसरी जगह पहुंच जाएगा, थोड़ा सा शिफ्ट हो जाएगा, लेकिन बॉल तो सीधी रेखा में ही जाएगी। तो बी को क्या लगेगा कि बॉल जो है टेढ़ी फेंकी गई थी, क्योंकि बी अब यहाँ आ चुका है, लेकिन बॉल सीधी रेखा में फेंकी गई थी। इसे बोलते हैं डिफ्लेक्शन। डिफ्लेक्शन किस वजह से हुआ है? यहाँ पर जो चीज़ थी उसकी गति तो, उसकी दिशा तो सीधी रेखा में थी, लेकिन डिफ्लेक्शन हुआ है इस रोटेशन के कारण, इस जो झूला है इस झूले के गोल गोल घूमने के कारण। यही होता है Coriolis Force. कैसे? अब यही केस होता है अर्थ के साथ। अर्थ आपको पता है कि वेस्ट टू ईस्ट यानी पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है, इसी वजह से सूरज हमें पूरब से उगता और पश्चिम में ढलता हुआ दिखाई देता है। और अर्थ घूमती है एंटी क्लॉकवाइज यानी घड़ी की दिशा के विपरीत दिशा में। अब सपोज मान लीजिए कि इक्वेटर से पवनें उठ रही हैं, हालांकि इक्वेटर पे क्योंकि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है, गर्मी होती है, इसकी वजह से लो प्रेशर बनता है और यहाँ पे हमेशा हाई प्रेशर से पवनें आती हैं, ना कि यहाँ से पवनें जाती हैं। ऐसा क्यों होता है ये हम पहले ही अपने एक वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मान लीजिए कि इक्वेटर से पवनें उठ रही हैं, हम एग्जाम्पल के लिए ले लेते हैं, और उत्तर की तरफ जा रही हैं। अब क्योंकि ये पवनें तो स्ट्रेट लाइन में जा रही हैं, लेकिन क्योंकि अर्थ रोटेट हो रही है और पश्चिम से पूरब की ओर जा रही हैं, तो हमें ये पवनें भी पूरब की ओर जाती हुई दिखाई देंगी, तो हमें ये लगेगा कि पवनें जो हैं अपनी दिशा से मुड़ रही हैं। इसी प्रकार से मान लीजिए दक्षिण की ओर पवनें चल रही हैं, तो वो भी हमें पूरब की ओर मुड़ती हुई दिखाई देंगी, क्योंकि अर्थ जो है रोटेट हो रही है और इसे ही हम Coriolis Force कहते हैं। हमें ऐसा लगता है कि पवनें जो हैं वो डिफ्लेक्ट हो जाती हैं, अपनी दिशा से मुड़ जाती हैं, जबकि पवनें नहीं मुड़ती हैं, क्योंकि अर्थ रोटेट हो रही है, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूम रही है, इसकी वजह से हमें पवनें मुड़ती हुई, अपनी दिशा से विचलित होती हुई दिखाई देती हैं। तो यानी यही Coriolis Force है और इसकी वजह से उत्तरी गोलार्ध में जैसा कि हम देख रहे हैं ये उत्तरी गोलार्ध है और ये है दक्षिणी गोलार्ध। तो उत्तरी गोलार्ध में हमें पवनें अपनी दिशा के बाईं ओर, अपनी दिशा के दाईं ओर जाती हुई दिखाई देती हैं और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी दिशा के बाईं ओर मुड़ती हुई दिखाई देती हैं। यानी जाना तो इनको सीधे चाहिए था लेकिन ये दाईं ओर मुड़ जा रही हैं। इसी प्रकार से पश्-, दक्षिणी गोलार्ध में क्या हो रहा है, इन्हें जाना तो चाहिए था सीधा लेकिन क्या हो रहा है, ये अपने बाईं ओर मुड़ जाती हैं। इसे बोलते हैं कोरिओलिस फोर्स। अब हम बात करते हैं कि जो पृथ्वी के डिफरेंट लैटिट्यूड्स हैं उन पर कोरिओलिस फोर्स जो है वो वेरी क्यों करता है, अलग-अलग क्यों होता है। देखिए जैसा कि हम देख सकते हैं इक्वेटर यानी भूमध्य रेखा सबसे लंबा अक्षांश होता है। अगर देखें तो सबसे लंबी परिधि है इक्वेटर की, अगर इसको एक सर्कल माने। और नॉर्थ पोल और साउथ पोल जो होते हैं वो एक पॉइंट जैसे होते हैं, बिंदु जैसे होते हैं, ठीक है। तो यानी जैसे जैसे लैटिट्यूड बढ़ रहा है, यानी जीरो से हम नब्बे डिग्री जाएंगे तो उनकी लंबाई जो है घटती जाती है। अब बचपन में हमने एक सिंपल फॉर्मूला पढ़ा था, speed equal to distance upon time, यानी चाल बराबर दूरी बटा समय। यानी जितनी ज़्यादा लंबाई होगी और जितना ज़्यादा, जितनी कम समय होगा उतनी ज़्यादा चाल ज़्यादा होगी। वहीं जितनी कम दूरी होगी और जितनी ज़्यादा जो है आ, समय लगेगा उतनी ही कम चाल होगी। अब यहाँ पे देखिए समय तो बराबर है, अर्थ जो है वो रोटेट होती है चौबीस घंटे में, अपने अक्ष पर पूरी घूम जाती है चौबीस घंटे में। अब अगर देखिए हम पोल्स पर बात करें तो पोल्स वाले वृत्त पे अगर हम बात करें तो वो एक बिंदु जैसा है, तो यानी पूरे चौबीस घंटे में एक बिंदु के बराबर घूमती है अर्थ, तो यानी चाल क्या होगी, कम। वहीं इक्वेटर और भूमध्य रेखा पर हम बात करें तो क्योंकि इसकी लंबाई बहुत ज़्यादा है तो डिस्टेंस यानी लंबाई ज़्यादा है, दूरी ज़्यादा है, अपॉन टाइम यानी समय से भाग देंगे तो यहाँ पर चाल जो है बहुत ज़्यादा आएगी। यानी अगर हम बात करें तो भूमध्य रेखा पर स्पीड बहुत ज़्यादा है किसी बिंदु की और ध्रुवों पर बहुत कम है। तो पहली बात तो ये हो गई। अब देख ली, अब अगर हम मानते हैं कि इक्वेटर से हमने इक्वेटर से पवनें चली और थर्टी डिग्री लैटिट्यूड पर जाकर बैठी, अब तो इन दोनों के बीच में जो रिलेटिव डिफरेंस आएगा वेलोसिटी का वो कंपैरेटिवली कम आएगा अगर हम बात करें जीरो डिग्री और नब्बे डिग्री के बीच में। क्यों? क्योंकि नब्बे डिग्री पर तो बहुत धीरे स्पीड है और तीस डिग्री पर उससे ज़्यादा है और इक्वेटर पे सबसे ज़्यादा है। तो डिफ्लेक्शन जो है वो सबसे ज़्यादा हमें पोल्स पर फील होगा क्योंकि इक्वेटर और जो ध्रुव हैं उनकी वेलोसिटी, उनकी स्पीड में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। और जबकि जो जितने अक्षांशों में कम डिफरेंस होगा उतना ही कम डिफरेंस होगा वेलोसिटी में, इसलिए उतना ही कम डिफरेंस होगा कोरिओलिस फोर्स में। इसलिए हमें ऐसा फील होता है कि पोल्स पर जो है कोरिओलिस फोर्स होता है मैक्सिमम, क्योंकि यहाँ पर वेलोसिटी डिफरेंस सबसे ज़्यादा है, और जबकि इक्वेटर पर कोरिओलिस फोर्स हमें कम फील होता है क्योंकि यहाँ पर वेलोसिटी डिफरेंस बहुत ही कम है। तो इस तरीके से होपफुली ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा कोरिओलिस फोर्स क्या होता है, कैसे जनरेट होता है और ये अलग अलग जगह पर अलग अलग क्यों होता है। अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो इन्हें लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much, bye bye.